सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, आज हम देखेंगे हमारा अभ्यास ज्ञान। आज हम देखेंगे हमारा अभ्यास ज्ञान। तो सबसे पहले हम यहाँ आप कक्षा कार्य, तारीख और दिन लिख लीजिए। लिखने के बाद हम सबसे पहले हमारा वर्ड मीनिंग देखते हैं। शब्द ज्ञान जो हमने पहले पढ़ा है। ज़मीन मतलब भूमि, ज़मीन मतलब भूमि, मदद मतलब सहायता, मदद मतलब सहायता, आकाश मतलब आसमान, आकाश मतलब आसमान, ठीक मतलब सही, ठीक मतलब सही, सुंदर मतलब खूबसूरत, सुंदर मतलब खूबसूरत, सुंदर मतलब खूबसूरत, बगीचा बगीचा मतलब वह स्थान जहाँ फूलों वाले पौधे होते हैं। बगीचा किसे कहते हैं? जहाँ फूलों वाले पौधे होते हैं। तरकारी मतलब सब्जी, तरकारी मतलब सब्जी, झरझर मतलब पौधों को पानी देने वाला बर्तन, झरझर मतलब पौधों को पानी देने वाला बर्तन, दल मतलब समूह, दल मतलब समूह, दल मतलब समूह, सींचना मतलब पेड़ पौधों को पानी देना, सींचना मतलब पेड़ पौधों को पानी देना, स्वच्छ मतलब साफ, स्वच्छ मतलब साफ, संकल्प मतलब दृढ़ निश्चय, संकल्प मतलब दृढ़ निश्चय। चले अब हम आगे बढ़ते हैं। मौखिक प्रश्न उत्तर, मौखिक प्रश्न के उत्तर। ख क बच्चों ने किन किन फलों के पौधे लगाए? आप भी मेरे पीछे पीछे पढ़े और मेरे साथ साथ ही इसमें लिखे। बच्चों ने किन किन फलों के पौधे लगाए? बताए तो किन किन फलों के पौधे लगाए? उत्तर लिखे। यहाँ पे हम शॉर्ट में लिखेंगे क्योंकि यहाँ हमारे पास में जगह कम है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ लिखिए अनार, अमरूद और आम। बच्चों ने अनार, अमरूद और आम के फलों के पौधे लगाए। जब आप लिखोगे तो कैसा लिखोगे? पहले प्रश्न, फिर उत्तर, फिर यहाँ से बच्चों ने अनार, अमरूद, आम के, अनार, अमरूद, आम के फलों के पौधे लगाए। किसकी जगह आपको ये लिखना है? सिर्फ़ किन किन की जगह पे। प्रश्न क्रमांक ख, बगीचा किसे कहते हैं? अभी हमने शब्द ज्ञान में भी देखा था, किसे कहते हैं बगीचा? यहाँ लिखिए उत्तर, वह स्थान जहाँ फूलों वाले पौधे होते हैं। किसे कहते हैं बगीचा? वह स्थान जहाँ फूलों वाले पौधे होते हैं। प्रश्न क्रमांक ग, पौधों को जल देने वाला बर्तन क्या कहलाता है? हमने हमारे शब्द ज्ञान में भी देखा है। पौधों को जल देने वाला बर्तन, उत्तर इधर लिखिए झरझर। क्या कहलाता है? झरझर कहलाता है। तो आप लिखने के टाइम कैसे करोगे? पौधों को जल देने वाला बर्तन सिर्फ़ क्या की जगह आप लिखोगे? झरझर कहलाता है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक पहला, उत्तर लिखिए। क, अजय क्या कर रहा था? आप सभी को पता है अजय क्या कर रहा था। क्या कर रहा था अजय? अजय पौधे लगा रहा था। देखिए यहाँ पे पौधे, अजय पौधे लगा रहा था। लिख लिया सभी ने? प्रश्न क्रमांक ग, मदन ने कैरियों में किस किस किसके पौधे लगाए? मदन ने कैरियों में किसके पौधे लगाए, बताइए तो आप जरा सा। हाँ, मदन ने कैरियों में फूलों के पौधे लगाए। किसके पौधे? फूलों के। लिखिए वहाँ फूलों के, फूलों के पौधे लगाए। प्रश्न क्रमांक ग, पेड़ पौधे हमें क्या क्या देते हैं? आप सभी को हमने पाठ शुरू करने से पहले उसकी छोटी सी समरी बताई थी और हमने फिर पाठ में भी देखा था कि पेड़ पौधे हमें क्या क्या देते हैं। बताइए आप, पेड़ पौधे हमें क्या क्या देते हैं? पेड़ पौधे हमें फूल, फल और तरकारियाँ देते हैं। पेड़ पौधे हमें क्या क्या देते हैं? पेड़ पौधे हमें फूल, फल और तरकारियाँ देते हैं। समझा सभी को? लिख लिया सभी ने? प्रश्न क्रमांक दूसरा, उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, हमें क्या करना है? रिक्त स्थान पूरी करना है। रिक्त स्थान मीन्स फिलिंग द ब्लैंक्स. यहाँ आपको ऑप्शन दिए हैं, इसमें से चुन के आपको यहाँ फिल करना है। क, पेड़ पौधे हमारे क्या है? पेड़ पौधे हमारे फिलिंग द ब्लैंक्स क्या है, यानी रिक्त स्थान क्या है। पेड़ पौधे हमारे क्या है? पेड़ पौधे हमारे मित्र हैं। लिखिए यहाँ पे मित्र, मित्र है।
लिख लिया सभी ने? ख, पेड़ पौधों, पेड़ पौधे वायु को रिक्त स्थान कैसा रखते हैं? कैसा रखते हैं बताइए आप, रिक्त स्थान कैसा रखते हैं वो? हाँ, पेड़ पौधे वायु को साफ रखते हैं। यहाँ लिखिए साफ, यहाँ करें अंडरलाइन और यहाँ लिखिए साफ, साफ रखते हैं। लिख लिया? ग, वृक्ष हमें क्या देते हैं? वृक्ष हमें छाया देते हैं। बड़े बड़े वृक्ष हमें क्या देते हैं? छाया देते हैं। लिखिए यहाँ छाया। प्रश्न क्रमांक तीसरा, सही कथन पे राइट और गलत पर रॉन्ग का चिन्ह लगाए। इसका मतलब है अगर सही प्रश्न है तो टिक करें, गलत है तो रॉन्ग करें। क, आकाश में बादल छाए थे। अजय जब पौधे लगा रहा था तो उसके मित्र ने दूर से ही देखा और उसे कहा कि देखो अजय पौधे लगा रहा है, आज तो आसमान आकाश में बादल भी छाए हैं, ऐसा कहा था। हाँ, इसीलिए ये क्या हो गया? सही। तो आप इसे करें यहाँ पे टिक। प्रश्न क्रमांक ख, अनीता ने अनीता ने तरकारी का पौधा लगाया। अनीता ने तरकारी का पौधा लगाया क्या? नहीं। तो यहाँ करें गलत, ये क्या हो गया? गलत। ग, अंबर अपनी ज़मीन में पौधे लगा रहा था। जैसे हम सभी जानते हैं कि वह ज़मीन अंबर की नहीं अजय की थी, तो ये ये क्या हुआ? गलत। तो यहाँ।